हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप सभी लोग ठीक होंगे। आज हमारे पास है दो phone Realme X7 and Realme 8। आज इस वीडियो में इन दोनों फोन के बीच Speed Test Comparision करेंगे और मैं आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों दोनों फोन में से किसका परफॉर्मेंस अच्छा है। दोनों ही फोन में दोस्तों हम लोग यहाँ पे रैम मैनेजमेंट टेस्ट करके भी बताऊंगा कि किसका रैम मैनेजमेंट अच्छा है। उसके पहले दोनों फोन का स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। Realme X7 में मिलता है MediaTek का Dimensity 800U 5G chipset. हमारे पास है six G B sixty four G B variant और यहाँ पे सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है। Realme 8 में मिलता है MediaTek का Helio G ninety five four G chipset. हमारे पास है four G B one twenty eight G B variant और यहाँ पे भी सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। दोनों ही फोन में दोस्तों किसी में भी हाई रिफ्रेश रेट नहीं दिया गया है। दोनों ही फोन में दोस्तों सेम वाईफाई से कनेक्ट है ताकि दोस्तों जो स्पीड है वो दोनों ही फोन में सेम मिले। दोनों ही फोन के बैकग्राउंड में दोस्तों कोई भी ऐप यहाँ पे रन नहीं कर रहा है। अभी चलिए दोस्तों सबसे पहले कुछ ऐप हम लोग ओपन करेंगे और लास्ट में दोस्तों रैम मैनेजमेंट टेस्ट करके भी दिखाऊंगा। चलिए सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन करते हैं और यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा स्लाइडली पहले Realme X7 किया है। कॉल ऑफ ड्यूटी को ओपन करते हैं। ये हेवी गेम है दोस्तों, थोड़ा टाइम लगेगा ओपन होने के लिए, तो फास्ट मोशन में देख लीजिए। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले Realme X7 open किया है और Realme 8 अभी भी टाइम लगा रहा है और अभी जाके दोस्तों ओपन हुआ है। Asphalt 9 को ओपन करते हैं दोस्तों और देखते हैं कौन सा फोन इस गेम को ओपन कर पाता है। यहाँ पे भी दोस्तों विनर रहता है हमारा Realme X7, Realme 8 अभी जाके दोस्तों ओपन किया है। चलिए दोस्तों फ्लिपकार्ट को ओपन करते हैं और यहाँ पे दोस्तों Realme X7 पहले लेकर आया है। चलिए टैब ओपन करके रखते हैं, रैम मैनेजमेंट के टाइम में काम में लगेगा। YouTube open करते हैं दोस्तों, यहाँ पे यहाँ पे भी दोस्तों Realme X7 slightly पहले किया है। थोड़ा यहाँ पे स्क्रॉल कर लेते हैं दोस्तों, चलिए। और उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे फेसबुक को ओपन करेंगे और यहाँ पे दोस्तों स्लाइडली पहले हमारा Realme 8 लेकर आया है और पहली बार फेसबुक सबसे पहले ओपन किया है हमारा Realme 8। चलिए कैमरा को ओपन करते हैं और देखते हैं कौन सा फोन पहले करता है। दोनों ही फोन दोस्तों लगभग सेम टाइम में किया है। यहाँ पे दोस्तों इंस्टाग्राम को करते हैं दोस्तों ओपन और यहाँ पे दोस्तों Realme 8 थोड़ा सा पहले ओपन किया है। और चलिए यहाँ पे क्रोम को ओपन कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे भी दोस्तों Realme 8 स्लाइडली पहले किया है, लेकिन फुल पेज दोस्तों रिलोड किया है सबसे पहले Realme X7। अभी चलिए दोस्तों हम लोग यहाँ पे रैम मैनेजमेंट को टेस्ट करेंगे। यहाँ पे देख लीजिए सारे ही ऐप यहाँ पे रखा हूँ रैम मैनेजमेंट मतलब रैम में। चलिए प्ले स्टोर को ओपन करते हैं दोस्तों। यहाँ पे Realme X7 RAM में था, जबकि दोस्तों Realme 8 फिर से रिलोड किया है। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे कॉल ऑफ ड्यूटी को ओपन करेंगे और यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए रैम में है, जो Realme X7 है इसके रैम में है और यहाँ पे Realme 8 अभी जाके दोस्तों ओपन किया है। चलिए दोस्तों इसके बाद हम लोग यहाँ पे एस्फल्ट 9 को ओपन करेंगे। दोस्तों यहाँ पे रैम में है, जबकि दोस्तों Realme 8 फिर से रिलोड कर रहा है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे फ्लिपकार्ट को ओपन कर लेंगे, रैम में है और यहाँ पे रैम में है, लेकिन दोस्तों रिलोड थोड़ा लेट करके ओपन किया है। खैर चलिए दोस्तों रैम में था, यहाँ पे YouTube को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे रैम में है, जबकि दोस्तों फिर से रिलोड किया है हमारा Realme 8। ये अलग बात है दोस्तों, Realme 8 थोड़ा स्लो काम कर रहा है, मतलब थोड़ा डिले काम कर रहा है रैम मैनेजमेंट के मामले में। यहाँ पे फेसबुक को ओपन कर लेते हैं। फेसबुक दोस्तों दोनों ही फ़ोन के रैम में है। अभी चलिए कैमरा ओपन कर लेते हैं। कैमरा भी दोस्तों दोनों ही फ़ोन के रैम में है। अभी चलिए दोस्तों यहाँ पे इंस्टाग्राम को ओपन करते हैं। दोनों ही फ़ोन दोस्तों रिलोड किया है इंस्टाग्राम को, कोई भी फ़ोन दोस्तों यहाँ पे रैम में नहीं था, दोनों ही फ़ोन रिलोड किया है। गूगल को करते हैं दोस्तों, यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों क्रोम रैम में था, जबकि दोस्तों यहाँ पे Realme 8 फिर से रिलोड किया है। अभी दोस्तों मैं आप लोगों को बताता हूँ मेरा ऑनेस्ट ओपिनियन। दोस्तों परफॉर्मेंस भी Realme X7 का अच्छा है, उसके साथ दोस्तों रैम मैनेजमेंट भी Realme X7 का अच्छा है। हालांकि दो जी बी रैम एक्स्ट्रा है Realme X7 में, फिर भी दोस्तों आ, हर बार विनर रहा था हमारा Realme X7। तो यहाँ पे दोस्तों मैं सब सब विनर अनाउंस करता हूँ Realme X7, और Realme 8 थोड़ा लेट करके ओपन कर रहा था सारे ही ऐप। ये था मेरा ऑनेस्ट ओपिनियन। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजने टाइम ऑल में जरूर क्लिक करना। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक मचाते रहो।